Hello guys, welcome back to Commerce Adhyayan. कैसे हैं सभी? आई होप घरों में सभी सेफ होंगे। आज के वीडियो में हम अपने Business studies के chapter two principle of management को कंटिन्यू करेंगे और आज का हमारा टॉपिक है साइंटिफिक मैनेजमेंट। आज के वीडियो में हम साइंटिफिक मैनेजमेंट क्या होता है, साइंटिफिक मैनेजमेंट को किसने डिफाइन किया था और साइंटिफिक मैनेजमेंट के क्या प्रिंसिपल्स होते हैं उसके बारे में स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि साइंटिफिक मैनेजमेंट की मीनिंग क्या होती है। Meaning of scientific management. Scientific management is made of two word, science and management. जो साइंटिफिक मैनेजमेंट है वो दो वर्ड से मिला मिलकर बना हुआ है। पहला वर्ड है हमारा साइंस और दूसरा वर्ड है हमारा management. Science is the application of logic, reasoning and it gives a new dimension to our study approaches to different problems of life. जो साइंस है वो क्या करता है, लॉजिक रीजनिंग के थ्रू क्या करता है, किसी भी चीज़ों को स्टडी करता है। उसमें लॉजिक अपने लगाते हैं, उसके कुछ रीजनिंग होते हैं, उसके कुछ कारण होते हैं और वो अपनी जो भी जितनी भी डिफरेंट प्रॉब्लम्स होती हैं वो हर प्रॉब्लम में वो क्या करते हैं, यही लॉजिक और रीजनिंग के थ्रू उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। When we apply scientific approaches towards management concept, this is called as scientific management. और जब हम साइंस के जो भी कॉन्सेप्ट होते हैं उसको अगर हम मैनेजमेंट में क्या करते हैं, मिक्स कर देते हैं, अप्लाई कर देते हैं, तो वो हमारा क्या बन जाता है, साइंटिफिक मैनेजमेंट। मतलब कि जब हम मैनेजमेंट को किसी लॉजिक, किसी रीजनिंग के थ्रू पढ़ते हैं तो वो हमारा क्या बन जाता है, साइंटिफिक मैनेजमेंट। मतलब कि जब हम साइंस के कॉन्सेप्ट को मैनेजमेंट के कॉन्सेप्ट में मिक्स कर दिए तो वो हमारा क्या बन गया, साइंटिफिक मैनेजमेंट। जो साइंटिफिक मैनेजमेंट है उसको सबसे पहले जो प्रेजेंट कौन किया था, टेलर ने साइंटिफिक मैनेजमेंट को प्रेजेंट किया था। जो टेलर थे वो Taylor was Taylor has formulated the principle of management after studying the scientific management. मतलब साइंटिफिक मैनेजमेंट को पढ़ने के बाद जो टेलर थे वो क्या किए थे, प्रिंसिपल ऑफ प्रिंसिपल्स मैनेजमेंट को दिए थे। मतलब उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट प्रिंसिपल्स बताए थे जो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में क्या करना चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन में फॉलो करना चाहिए। तो हम देखते हैं कि टेलर ने साइंटिफिक मैनेजमेंट के बारे में क्या कहा था। According to F.W. Taylor, management is the art of knowing exactly what you want man to do and then seeing that they do it in the best and cheapest way. मतलब कि जो मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट ये जानने की एक कला है कि जो इंसान चाहता था, मतलब कि जो हम चाहते थे, वो जो हम करना चाहते थे वो एग्जैक्टली वैसा ही हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर वो हो रहा है तो वो चीपेस्ट वे में हो रहा है कि नहीं, मतलब कि बेस्ट और सबसे सस्ते वे में हो रहा है या नहीं, ये मैनेजमेंट की क्या है, एक कला है। मतलब कि मैनेजमेंट एक कला है जो ये जानता है कि मनुष्य ने जो भी मनुष्य ने जो भी क्या किया था, अपना जो भी अपना ऑब्जेक्ट या गोल सेट किया था, वो उसके अकॉर्डिंग वर्क हो रहा है या नहीं हो रहा है, और अगर हो रहा है तो वो बेस्ट और चीपेस्ट वे में हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये मैनेजमेंट का जो डेफिनेशन था साइंटिफिक मैनेजमेंट का था, वो एफ डब्ल्यू टेलर के अकॉर्डिंग था। मतलब कि एफ डब्ल्यू टेलर ये मानते थे कि जो मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट एक आर्ट है जो ये बताता है कि जो भी, अ, कोई भी पर्सन अगर वो जो चाहता है, जो उसने सोचा है, वो वैसा ही काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, अगर कर रहा है तो बेस्ट वे में कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो ये था हमारा एफ डब्ल्यू टेलर के, अ, डेफिनेशन थी जो उन्होंने साइंटिफिक मैनेजमेंट के ऊपर दी थी। फिर देखते हैं हम साइंटिफिक मैनेजमेंट की क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट, सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक्स है objective of every job in scientific management is fixed and predetermined. इसमें बोल रहे हैं कि साइंटिफिक मैनेजमेंट में जो भी ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो क्या होते हैं, पहले से ही प्रीडिटरमाइंड होते हैं। मतलब कि हम जो भी काम करते हैं, जिस भी जो भी हमारा गोल होता है वो पहले से क्या होता है, फिक्स होता है और पहले से प्रीडिटरमाइंड होता है। मतलब कि पहले से ही हम वो गोल को क्या करते हैं, सेट कर लेते हैं और उस गोल को अचीव करने के लिए क्या करते हैं, हम वर्क करते हैं। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है there are fixed plan to attain objectives. जो भी हम लोगों ने ऑब्जेक्ट सेट किया था उसको कैसे अचीव करना है, उसको कैसे पाना है, उसके लिए पहले से ही क्या होता है, फिक्स्ड प्लान होता है। मतलब कि ये नहीं कि हमने काम स्टार्ट कर दिया और काम के स्टार्ट करते करते हम प्लानिंग कर रहे हैं। हम क्या करते हैं, गोल को अचीव करने, करने के लिए हमको क्या-क्या करना है, हम वो पहले से ही क्या करते हैं, पहले से ही फिक्स्ड एक प्लान बना लेते हैं। तो there are fixed plan to attain objectives. फिर नेक्स्ट है mutual cooperation among employees is essential. जो साइंटिफिक मैनेजमेंट है, साइंटिफिक मैनेजमेंट यही बोलता है कि एम्प्लॉयज़ के बीच में क्या होना चाहिए, म्यूचुअल कॉर्पोरेशन होना चाहिए। जब तक एम्प्लॉयज़ के बीच में अंडरस्टैंडिंग नहीं होगा, कोऑर्डिनेशन नहीं होगा, तब तक कोई भी वर्क अच्छे से अचीव नहीं कर पाएंगे, कोई भी वर्क अच्छे से नहीं हो पाएगा। इसीलिए जो एफ डब्ल्यू टेलर है वो ये बोलते हैं साइंटिफिक मैनेजमेंट की कैरेक्टरिस्टिक्स है कि साइंटिफिक मैनेजमेंट में म्यूचुअल कॉपरेशन होना चाहिए। किसके बीच में म्यूचुअल कॉपरेशन होना चाहिए, एम्प्लॉयज़ के बीच में होना चाहिए। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है हमारी scientific management works on the objective of maximum production at minimum cost. जो साइंटिफिक मैनेजमेंट है उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, मैक्सिमम प्रोडक्शन करना, वो भी किसमें, मिनिमम कॉस्ट में। इवन हर एक बिजनेसमैन, हर एक, अ, मैनेजर का यही सोचना होता है कि वो क्या करे, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करे और कम से कम कॉस्ट में प्रोडक्शन करे। तो साइंटिफिक जो मैनेजमेंट होता है उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, maximum production at minimum cost. Next हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स है साइंटिफिक मैनेजमेंट की, motivation is considered necessary for the completion of work.
इसमें नेक्स्ट साइंटिफिक मैनेजमेंट में ये कैरेक्टरिस्टिक्स बोल रहे हैं कि अगर हमको कोई भी काम को कंप्लीट करवाना है तो उसके लिए मोटिवेशन क्या होना चाहिए, नेसेसरी होना चाहिए। मतलब कि जब तक आप वर्कर्स को मोटिवेट नहीं करोगे किसी भी काम को करने के लिए तो वो वर्कर मोटिवेट नहीं होगा और वो काम को अच्छे से नहीं करेगा। इसीलिए टाइम टाइम पे उनको क्या करना चाहिए, मोटिवेशन देते रहना चाहिए। And the last characteristics is time to time evaluation of standards is performed. इसमें बोल रहा है कि जो भी काम लोग कर रहे हैं उनका टाइम टू टाइम क्या होना चाहिए, इवैल्यूएशन होना चाहिए। इवैल्यूएशन मतलब कि जो भी काम उनका स्टैंडर्ड सेट था उस वर्क का, वो काम सही हो रहा है या नहीं, टाइम पे हो रहा है या नहीं, इसका क्या करना चाहिए, इवैल्यूएशन करना चाहिए। तो ये थे हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट। फिर हम देखते हैं कि एफ डब्ल्यू टेलर ने कौन-कौन से प्रिंसिपल्स बताए थे। तो principles formulated by Taylor. Principle जो टेलर थे वो उन्होंने 11 प्रिंसिपल्स दिए थे और उनका मानना था कि अगर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन को सक्सेसफुली चलाना है तो ये सारे प्रिंसिपल्स को क्या करना चाहिए, फॉलो करना चाहिए। तो पहला प्रिंसिपल था principle of task idea. Principle of task idea मतलब कि हर एक जो भी वर्कर हैं उनको क्या करना चाहिए, पहले से ही टास्क दे देना चाहिए। मतलब कि उनको, उनको क्या काम करना है, किस ढंग से काम करना है, वो सबसे पहले से क्या करना चाहिए, पहले से ही, पहले से ही फिक्स्ड होना चाहिए। तो उनको हर एक वर्कर को क्या करना चाहिए, अलग-अलग उनका स्टैंडर्ड टास्क दे देना चाहिए कि आपको इस टाइम पे इतने, इतना जो भी आपका वर्क है उसको कंप्लीट करना है। तो ये हो गया हमारा principle of task idea. Task idea मतलब कि हर एक जो भी वर्कर हैं उनको अलग-अलग टास्क उनके अकॉर्डिंग से दे देना चाहिए। फिर नेक्स्ट है हमारा principle of experiment. Principle of experiment मतलब कि एफ डब्ल्यू टेलर ने बताया था कि समय-समय में क्या करना चाहिए, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में समय समय में कुछ कुछ एक्सपेरिमेंट करना चाहिए। एक्सपेरिमेंट मतलब कि ये देखना चाहिए कि जो भी हमारा, देखो समय के साथ क्या होता है, हर कुछ चेंजेस होता है, हर लाइफस्टाइल में चेंजेस होता है, टेक्नीशियन टेक्नोलॉजीज में चेंजेस होता है, बहुत सारी चेंजेस में चेंजेस होता है। तो वही एफ डब्ल्यू टेलर बोलते हैं कि वो टाइम टाइम पे क्या करना चाहिए, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में एक्सपेरिमेंट करना चाहिए कि जो भी काम हो रहा है वो कितने टाइम पे हो रहा है, अगर कोई काम कर रहा है तो वो कितने कितने स्पीड में काम को कर रहा है, अगर कोई भी पर्सन थक रहा है तो कैसे वो थक रहा है, कितने टाइम के लिए उसको ब्रेक चाहिए, ये सारे एक्सपेरिमेंट करना चाहिए। तो ये एक्सपेरिमेंट में उन्होंने तीन स्टडीज़ को बताया था। सबसे पहले टाइम स्टडी। इस स्टडी का मेन मोटिव ये था कि कोई भी काम हो रहा है, ठीक, कोई भी काम अगर हो रहा है तो वो कितने टाइम पे हो रहा है, मतलब कि किसी भी काम को कंप्लीट करने में कितना टाइम एक्चुअल में लगता है और वर्कर्स कितने टाइम में उस काम को कंप्लीट कर रहे हैं, मतलब कि जो भी स्टैंडर्ड टाइम था, स्टैंडर्ड टाइम में वर्क कंप्लीट हो रहा है या नहीं हो रहा है, और अगर स्टैंडर्ड टाइम में कंप्लीट नहीं हो रहा है तो वो क्या रीज़न है, क्या कारण है जिसके कारण से वो वर्क क्या हो रहा है, टाइम पे कंप्लीट नहीं हो पा रहा है। तो ये था हमारा टाइम स्टडी।
फिर नेक्स्ट है हमारा मोशन स्टडी। टाइम स्टडी को टाइम स्टडी को स्टडी करने के लिए जो टेलर ने एक टेक्नोलॉजी बताई थी जिसके थ्रू क्या कर सकते हैं, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का जो मैनेजर है वो क्या कर सकता है, अपने जो भी वर्कर्स हैं उनके टाइम को ध्यान में रख सकता है। तो उसके लिए उन्होंने स्टॉप वॉच को बताया था कि स्टॉप वॉच के थ्रू क्या कर सकता है, कोई भी मैनेजर जो है वो अपने वर्कर्स के ऊपर ध्यान रख सकता है कि वो वर्क को कंप्लीट करने में कितना टाइम ले रहे हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा मोशन स्टडी। मोशन स्टडी में क्या होता है, जो भी मशीन्स या जो भी वर्कर्स परफॉर्म कर रहे हैं उनका मूवमेंट देखा जाता है कि वो कितने कितने फास्ट या कितने टाइम पे क्या कर रहे हैं, वो उस काम को कंप्लीट कर रहे हैं। तो उनका जो स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस है वो और जो उनका स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस सेट हुआ था वो, या फिर जो वो काम कर रहे हैं वो, उन दोनों के बीच में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं उसको मोशन स्टडी में बताया था। मोशन स्टडी में उनका यही कहना था कि कोई भी जो भी वर्कर्स होते हैं वो अपने काम को क्या करते हैं, जब काम करते रहते हैं तो वो बहुत सारी ऐसी बेफिजूले हरकत करते रहते हैं जिससे कि क्या होता है, टाइम वेस्ट होता है और हमारा जो भी प्रोडक्शन है वो क्या होता है, लेट होता है। तो उन्होंने मोशन स्टडी का एक एक्सपेरिमेंट बताया जिसमें उन्होंने क्या किया कि जो भी वर्कर्स हैं उनके मूवमेंट्स में वो स्टडी किए कि कोई भी एक वर्कर काम करने के टाइम में क्या-क्या यूजलेस जो हरकतें होती हैं वो करते हैं। तो ये था हमारा मोशन स्टडी। फिर नेक्स्ट हमारा फैटिग्यू स्टडी। फैटिग्यू स्टडी मतलब कि थकान अध्ययन, इसको हिंदी में बोलते हैं। थकान अध्ययन मतलब कि जो ये एफ डब्ल्यू टेलर थे उन्होंने ये बात बोला कि कोई भी वर्कर अगर मेंटली और फिजिकली काम कर रहा है तो उसका थकना स्वाभाविक की बात है कि कोई भी अगर लगातार काम करता है तो वो कितना थकता ही है। तो एफ डब्ल्यू टेलर ने ये बताया कि कोई भी अगर वर्कर थकता है तो उसको कितने टाइम के लिए ब्रेक चाहिए वापस से उसी इफिशियंसी के साथ क्या करने के लिए, काम करने के लिए। तो वो इस स्टडी में बताएँ कि अगर हम कोई भी वर्कर कितने देर में थकता है और वो उसको कितने टाइम का ब्रेक चाहिए, उसको स्टडी करने के लिए उन्होंने फैटिग्यू स्टडी को स्टडी किया। फिर नेक्स्ट हमारा प्रिंसिपल है principle of scientific selection and training. मतलब इसमें एफ डब्ल्यू टेलर ने इस प्रिंसिपल को फॉलो करने के लिए कहा कि इस प्रिंसिपल के थ्रू अकॉर्डिंग जो भी हम सिलेक्शन करते हैं वर्कर्स का अपने ऑर्गेनाइजेशन में, वो सिलेक्शन का जो मेथड है वो क्या होना चाहिए, डिफरेंट डिफरेंट होना चाहिए। मतलब कि डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स के थ्रू क्या करना चाहिए, हमको वर्कर्स को सिलेक्ट करना चाहिए और जिन भी वर्कर को हमने सिलेक्ट किया है उनको अलग अलग तरीके से क्या करनी चाहिए, ट्रेनिंग भी देना चाहिए। अगर हमको वर्कर से अच्छा काम लेना है, कम टाइम पे अच्छा काम लेना है, तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, उनको ट्रेंड करना पड़ेगा। अगर वो ट्रेंड रहेंगे तभी वो क्या करेंगे, किसी भी काम पे अपना बेस्ट से बेस्ट दे सकेंगे। इसीलिए उन्होंने साइंटिफिक सिलेक्शन एंड ट्रेनिंग के बारे में कहा है कि जो भी सिलेक्शन होगा उसके अलग-अलग मेथड से होगा और जो भी सिलेक्शन होता है वर्कर्स का उनके बाद उसको क्या की जानी चाहिए, ट्रेनिंग देनी चाहिए।
फिर नेक्स्ट है हमारा principle, principle of justified division of work. F W Taylor ने भी ये कहा था, जैसे कि Fayol ने कहा था वैसे ही एफ डब्ल्यू टेलर ने भी कहा था कि डिवीजन ऑफ वर्क होना चाहिए, जस्टिफाइड डिवीजन ऑफ वर्क होना चाहिए कि अगर कोई भी वर्क जिस वर्कर को जिस भी काम में सक्षम है उस पर्सन को क्या करना चाहिए, वही काम देना चाहिए, जिससे कि उसकी इफिशियंसी भी क्या होगी, इंक्रीज होगी और वो बेस्ट से बेस्ट अपना काम को करेगा। फिर नेक्स्ट प्रिंसिपल हमारा principle of incentive wages system. F W Taylor ये बोलते हैं कि अपने ऑर्गेनाइजेशन में इंसेंटिव वेजेस सिस्टम को फॉलो करना चाहिए। इंसेंटिव वेजेस सिस्टम मतलब कि जो भी वर्कर अगर अच्छा काम करता है, स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग काम करता है, तो उसका जो वेजेस है वो क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए। और जो वर्कर स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग काम नहीं करता, मतलब कि जो भी स्टैंडर्ड हमने सेट किया था काम का, अगर उसके अकॉर्डिंग काम, काम नहीं करता है तो उसका वेजेस क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। मीन्स कि जो भी जो इफिशियंट वर्कर्स हैं, जो ज़्यादा काम कर रहे हैं, उनको कम ज़्यादा से वेजेस मिलना चाहिए, और जो वर्कर कम काम कर रहे हैं, उनकी इफिशियंसी कम है, उनको क्या होना चाहिए, कम वेजेस मिलना चाहिए। तो ये था हमारा principle of incentive wages system. Next principle है हमारा principle of scientific selection and use of materials. देखो कोई भी जब भी अगर कोई भी किसी चीज़ का प्रोडक्शन करते हैं तो उसमें मटेरियल का अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर मटेरियल अच्छी क्वालिटी का होगा, अच्छा होगा, तो क्या होगा, उसका जो प्रोडक्शन होगा वो भी क्या होना चाहिए, अच्छा ही होगा वो। अगर मटेरियल अच्छा है तो, अगर मटेरियल की क्वालिटी ख़राब है तो जो प्रोडक्ट हम बनाएँगे उसकी भी क्वालिटी क्या होगी, थोड़ी चीप होगी। इसीलिए एफ डब्ल्यू टेलर ने कहा है कि जो मटेरियल है, मटेरियल का जो सिलेक्शन है वो क्या होना चाहिए, बेस्ट से बेस्ट होना चाहिए। और अगर हम जब प्रोडक्शन कर रहे हैं तो हमको ऐसा प्रोडक्शन करना चाहिए जिसमें जो भी हमारे सोर्सेज हैं, जो भी हमारे मटेरियल्स हैं, उसका वे-, वेस्टेज मिनिमम हो। मतलब कि कोशिश ये करना चाहिए कि एक भी वेस्टेज ना हो और बेस्ट से बेस्ट हम क्या कर सकें, प्रोडक्शन कर सकें। तो ये था हमारा principle of scientific selection and use of materials. Next हमारा प्रिंसिपल है principle of modern machines and equipment. जैसे कि समय समय के साथ क्या होता है, टेक्नोलॉजीज भी बदलती रहती हैं, ठीक है, तो वैसे ही मशीन्स में भी क्या होती हैं, चेंजेस आते रहते हैं। तो एफ डब्ल्यू टेलर का यही कहना था कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में मॉडर्न मशीन और इक्विपमेंट की इक्विपमेंट को क्या करना चाहिए, यूज़ करना चाहिए, क्योंकि ये जो मॉडर्न मशीन्स और इक्विपमेंट्स होते हैं वो क्या करते हैं, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को डिक्रीज करते हैं और प्रोडक्शन को क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। मतलब कि कम कॉस्ट में हमारा क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा अपना प्रोडक्शन होता है। इसीलिए हमको मॉडर्न मशीन्स एंड इक्विपमेंट को यूज़ करना चाहिए। फिर नेक्स्ट है principle of standardisation. Principle of standardisation में एफ डब्ल्यू टेलर ये बोल रहे हैं कि इस प्रिंसिपल के इस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग जो भी हमारे टूल्स हैं, जो भी इक्विपमेंट है, जो भी कंडीशन ऑफ वर्क है, मटेरियल्स है, वो सबका क्या होना चाहिए कि स्टैंडर्ड सेट होना चाहिए और उसी स्टैंडर्ड को ध्यान में रखते हुए हमको क्या करना चाहिए, अपने काम को करना चाहिए। तो ये है हमारा प्रिंसिपल ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन। नेक्स्ट हमारा प्रिंसिपल है प्रिंसिपल ऑफ फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन। जो टेलर है, टेलर है suggested functional organisational system This organization is called as eight boss scheme. जो एफ डब्ल्यू टेलर थे उन्होंने फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन सिस्टम को बताया था और इस ऑर्गेनाइजेशन सिस्टम में उन्होंने एट बॉस स्कीम बताया था, जिसमें पहला था हमारा गैंग बॉस, दूसरा है स्पीड बॉस, थर्ड है हमारा repair boss, fourth inspector, fifth shop disciplinary, fifth sixth हमारा रूट क्लर्क, सेवेंथ हमारा इंस्ट्रक्शनल कार्ड क्लर्क एंड हमारा एट्थ है टाइम एंड कॉस्ट क्लर्क। तो ये इन्होंने फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन बताया था कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में ये फंक्शंस होते हैं और ये फंक्शंस में क्या होते हैं, ये सारे बॉस होते हैं जो इसका क्या करते हैं काम को, तो जो भी हमारे फंक्शंस होते हैं, जो भी हमारे काम होते हैं वो क्या करते हैं उसको कराते हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा principle of ideal cost accounting system. इसमें एफ डब्ल्यू टेलर बोलते हैं कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में क्या होना चाहिए, advance and account ideal accounting system होना चाहिए, जिससे कि क्या हो सके हमारे, हमारे जो भी वर्कर्स हैं ने क्या काम किया है, कितना, आ, कितना उन्होंने स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग काम किया है, तो जो भी हमने अकाउंट्स मेंटेन किया है वो सही है या नहीं, उसके लिए हमको क्या करना चाहिए, आइडियल कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम, अ, को फॉलो करना चाहिए। ए, अगर आइडियल कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम होगा तो हमारा जो भी फाइनेंशियल पोजीशन हमारे ऑर्गेनाइजेशन का वो क्या होगा, एक्यूरेट मिलेगा। आइडियल कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम के लिए हमको एक एक्सपीरियंस और इफिशियंट अकाउंटेंट्स की क्या होती है, ज़रूरत पड़ती है। फिर नेक्स्ट है हमारा principle of mental revolution. Principle of mental revolution में इसमें, आ, एफ डब्ल्यू टेलर बोलते हैं कि जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं और जो भी एंटरप्राइज, मतलब जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं वो अपने एंटरप्राइज के लिए क्या होना चाहिए, अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए मेंटली, मेंटली क्या होने चाहिए, मतलब कि उनको मेंटल में, उनके दिमाग में यही चलना चाहिए कि हमको अपने ऑर्गेनाइजेशन के क्या करना है, बेटरमेंट के लिए काम करना है, ना कि अपने फ़ायदे के लिए काम करना है। अगर उनके मन में सिर्फ अपना फ़ायदा होगा, अपने एंटरप्राइज के लिए या फिर अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए फ़ायदे के लिए मन में बात नहीं होगी, तो वो क्या करेंगे, आप काम को सही ढंग से नहीं करेंगे। इसीलिए जितने भी वर्कर्स हैं उन सबके माइंड में क्या होना चाहिए, एक ऐसा रिवॉल्यूशन होना चाहिए कि जो क्या करें, सिर्फ और सिर्फ अपने ऑर्गेनाइजेशन के बेटरमेंट के लिए सोचे, ना कि अपने बेटरमेंट के लिए। तो ये है हमारा फ-, ये थे हमारे principle formulated by Taylor. I hope आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आए तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को अगर अभी आप तक सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब कीजिए। आपके जो भी डाउट्स हैं उसको अपने कमेंट सेक्शन में शेयर करिए, हम आपके डाउट्स को क्लियर करने की पूरी कोशिश करेंगे।